नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी और हेल्दी से नाश्ते की रेसिपी, जिसे आप ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स में भी डाल सकते हैं। एकदम स्ट्रीट स्टाइल हेल्दी और टेस्टी moonglet की रेसिपी मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पीली वाली मूंग की दाल ली है। ये एक कप से थोड़ी सी कम है। जितनी ये कम है उतनी ही हम इसमें सफ़ेद दाल मिक्स कर देंगे। टोटल हम एक कप यहाँ पर दाल ले रहे हैं। अब इस दाल को हम सबसे पहले एक बाउल में डाल देंगे और तीन से चार बार इसे अच्छे से पानी से धो लेंगे। आप चाहें तो टोटल ही एक कप moong dal ले सकते हैं, पर सफ़ेद दाल डालने से जो moonglet है वो बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी बनता है और टेस्टी भी लगता है। तो इसे पानी से अच्छे से धोने के बाद इसमें हम फिर से पानी डालकर तीन से चार घंटे के लिए अच्छे से भिगोने के लिए रख देंगे। तीन से चार घंटे के बाद ये दाल अच्छे से भीग गई है। आप देख सकते हैं क्वांटिटी में डबल हो गई है। तो इसका सारा पानी निकाल कर मैंने इसे मिक्सर जार में डाल दिया है और यहाँ डाल रही हूँ एक अदरक का टुकड़ा और एक हरी मिर्च को टुकड़ों में काट कर डाला है। थोड़ा सा पानी डालकर हम इसका एकदम फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं एकदम स्मूथ सा पेस्ट इसका बनकर तैयार है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। बाउल में निकालने के बाद हम इस बैटर को पाँच से सात मिनट के लिए फेंटेंगे। जितना ज़्यादा आप इस बैटर को फेंटेंगे, आपका moonglet उतना ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये बनता है। बच्चे या बड़े सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है और खाने में हेल्दी और टेस्टी भी होता है। तो पाँच से सात मिनट मैंने इसे लगातार चलाते हुए फेंटा है। मुझे ये बैटर अभी यहाँ पर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा था तो मैंने इसमें दो तीन टेबल स्पून पानी डालकर इसे एक बार चला लिया है। तो ये बैटर हमारा रेडी है। अब यहाँ मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच इसमें जीरा डाल रही हूँ और थोड़ी सी हींग डाल देंगे। कलर अच्छा है, इसके लिए हम इसमें थोड़ी सी हल्दी पाउडर भी डाल रहे हैं। अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता इसे बनाने में, फटाफट से ये बनकर तैयार हो जाता है। तो अब हम क्या करेंगे, इस बैटर को छोटे से बाउल में थोड़ा सा बैटर हम निकाल लेंगे। इतने बैटर में से आपके चार moonglet आराम से बन जाएंगे। तो थोड़ा सा बैटर मैंने एक छोटे बाउल में निकाला और उसमें डाला है बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटी हुई गाजर, बारीक कटी हुई हरी मिर्च। आप चाहें तो यहाँ पर कॉर्न भी डाल सकते हैं। सब्जियाँ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ दो चुटकी मीठा सोडा, खाने वाला जो सोडा होता है वो इसमें ऐड कर रही हूँ और इसे फटाफट से हम अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं बैटर कितना ज़्यादा फूल गया है। तो अब मैंने गैस पर एक पैन चढ़ाया है जिसमें डाल रही हूँ दो चम्मच देसी घी।
आप चाहें तो इसे बटर में भी बना सकते हैं। मार्केट में जो मूंगलेट बनता है वो बटर में बनाया जाता है, पर मैं यहाँ पर इसे घी में बना रही हूँ। घी में भी ये मूंगलेट बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो घी के गर्म होने पर सारा बैटर हमने इसमें डाल दिया था। इसे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। गैस की फ्लेम यहाँ लो टू मीडियम रहेगी। अब इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ थोड़े से चुकंदर के लच्छे और बारीक कटा हुआ हरा धनिया, जिससे ये दिखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। एक तरफ से अच्छे से पक जाने के बाद हम इसे पलट देंगे और दूसरी तरफ भी घी डालकर इसे अच्छे से पकाएंगे। लो टू मीडियम पर अलट पलट करते हुए हमें इसे पकाना है। ये आप देख सकते हैं इसका कलर भी कितना ज़्यादा अच्छा आ गया, ये अच्छी तरह पक गया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक साइड से इसके बीच में कट लगाएंगे जिससे कि अंदर तक इसमें घी जाए। कट लगाने के बाद मैं इसके ऊपर से फिर से थोड़ा सा घी डाल रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा और टेस्टी यम्मी ये मूंगलेट बनता है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये हमारा मूंगलेट बनकर तैयार है। कलर में भी देख सकते हैं आप, बहुत ज़्यादा यम्मी लग रहा है। तो बस ये मूंगलेट तैयार है। इसी तरह मैंने बाकी के मूंगलेट बनाकर तैयार किए हैं। मैं इसे हरी चटनी और इमली की चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइए। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जल्द ही मिलेंगे नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।